जो कि है question number forty. V A minus V B हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है। जब आपको ऐसा डायग्राम दिखाई दे कि आपके पास एक सेल है और एक उसका रेजिस्टेंस है, एक सेल है उसका रेजिस्टेंस है, और आपको इन दोनों पॉइंट्स पे potential difference निकालना है, तो आप क्या कर सकते हैं? इन दोनों पॉइंट्स पे potential difference निकालने का मतलब क्या है कि हम इन दोनों सेल्स को हटा के एक नया सेल बनाएँगे जिसका इंटरनल रेजिस्टेंस कुछ और होगा और जिसका ई इक्विवेलेंट कुछ और होगा। फ़िलहाल तो क्वेश्चन ने हमको इन दोनों पॉइंट्स के बीच में potential difference बोला है, यानी कि यहाँ पे अगर मैं इन दोनों को हटा के एक नई, नया सेल लगा लूँ तो उस सेल का ईएमएफ कितना होगा, क्योंकि ये दोनों सेल पैरेलल में कनेक्टेड है और जब दो सेल पैरेलल में कनेक्टेड होते हैं तो उनका जो ई इक्विवेलेंट होता है उसका फॉर्मूला होता है ये, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, E one upon R one plus E two upon R two upon one upon R one plus one upon R two. ये फॉर्मूला हम तब लगाएँगे जब दोनों सेल्स के पॉजिटिव पॉजिटिव साथ में कनेक्टेड हो, नेगेटिव नेगेटिव साथ में कनेक्टेड हो। अगर एक सेल का नेगेटिव दूसरे के पॉजिटिव से कनेक्टेड है तो उसी सेल के जो हम E one by R one लिखेंगे उसको माइनस के साइन के साथ लिखा जाएगा। अदरवाइज अगर इसी फैशन में कनेक्टेड है तो plus E three by R three and so on चलता रहेगा। डिनोमिनेटर में माइनस का साइन नहीं आएगा, सिर्फ न्यूमिनेटर में आएगा, जो सेल उल्टा कनेक्टेड है उसी के लिए। वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है, twelve by two, six by four upon one by two, one by four. Solve करना है, six plus three by two, six by eight. Solve करके आंसर आ जाएगा टेन वोल्ट। तो इन दोनों पॉइंट्स के अक्रॉस जो डिफरेंस होगा पोटेंशियल का वो भी टेन वोल्ट होगा, और इन दोनों को हटा के अगर मैं एक सेल बना दूँ तो उसका इक्विवेलेंट भी टेन वोल्ट ही होगा। तो ऐसे भी पूछा जा सकता है क्वेश्चन, इसका इक्विवेलेंट कितना होगा आर, ये जो नई सेल बनेगी इसका जो इंटरनल रेजिस्टेंस होगा वो होगा इन दोनों के पैरेलल रेजिस्टेंस के बराबर, यानी कि वन बाई टू, हम two into four upon two plus four के बराबर। फिर वो पूछा नहीं है तो हम डायरेक्ट यहाँ पे टेन वोल्ट अपना आंसर देंगे और यहाँ पे इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching.